आज के वीडियो में हम और एक आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं, जो कि है त्रिभुवन कीर्ति रस। तो त्रिभुवन कीर्ति रस क्या है, इसमें प्रमुख की ingredients कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से रोगों में आपके डॉक्टर द्वारा ये आपको दिया जाता है, इसको किस प्रमाण में आपको लेना चाहिए, इसको लेने के बाद क्या-क्या आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसका मार्केट में मूल्य कितना है और कहाँ से आप इसको खरीद सकते हैं, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel venkatesh h pujar और मैं हूं डॉक्टर venkatesh h pujar। तो आइए आज की चर्चा को शुरू करते हैं। त्रिभुवन कीर्ति रस, देखिए यह एक क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है। क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन क्या होता है, इस मेडिसिन के प्रिपरेशन के बारे में, इस मेडिसिन के यूज़ के बारे में हमारे जो आचार्यज हैं, वैद्य हैं, वो संहिताज में इसके बारे में जानकारी लिख दिए होते हैं पहले से ही, इसीलिए इसको क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन बोला जाता है। यह जो मेडिसिन है त्रिभुवन कीर्ति रस, आपको किसी भी तरीके का बुखार हो, चाहे वो एक्यूट हो, अभी हुआ हो या फिर क्रॉनिक हो, बहुत दिनों से आपको बुखार हो, तो हर तरीके के बुखार को ठीक करने का मात्रा रखता है। और यह आपको स्प्लीन और लीवर की समस्या, माने यकृत और प्लीह की कोई भी तरीके की समस्या हो, उससे भी आपको आराम दिलाने का मात्रा रखता है। और ये आपके डाइजेशन पावर जो है उसको भी बढ़ाता है। तो आइए अब हम जानते हैं इसके अंदर प्रमुख की ingredients कौन-कौन से होते हैं। देखिए, इसके अंदर होता है मरीचा, पिप्पली, शुंठी, सुहागा, एकोनाइट जिसको कि शुद्ध वत्सनाभा बोलते हैं या फिर शुद्ध हिंगुल भी रहता है इसके अंदर, टंकणा, पिप्पली मूला, धतूरा, निर्गुंडी, ये सारे इसके की ingredients होते हैं। तो आइए जानते हैं कौन-कौन से रोगों में आपके डॉक्टर द्वारा ये आपको लिख के दिया जाता है। जैसे मैंने आपको अभी बताया था, कोई भी तरीके का अगर बुखार है तो उस बुखार को ठीक करने का मात्रा ये मेडिसिन रखता है। यदि आपको स्प्लीन या फिर लीवर की समस्या है, प्लीह या फिर यकृत की समस्या है, उसको ठीक करता है। यदि आपका डाइजेशन पावर बहुत वीक है तो उसको ज़्यादा बढ़ाने में, इम्प्रूव करने में म-, मदद करता है। यदि आपको इन्फ्लुएंज़ा है या फिर टॉन्सिलाइटिस की समस्या है या फिर फेरेंजाइटिस की समस्या है, लेरेंजाइटिस की समस्या है या फिर आपको ब्रोंकाइटिस की समस्या है, तो इन सब रोगों में भी इस मेडिसिन को दिया जाता है। किसी भी तरीके का अगर बदन दर्द है तो बदन दर्द को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन को दिया जाता है। यदि आपको कोई भी नस संबंधित न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है तो ऐसी कंडीशंस में भी इस मेडिसिन को दिया जाता है। तो आइए अब हम देखते हैं इस मेडिसिन का dosage क्या रहने वाला है कि किस प्रमाण में ये रोगियों को दिया जाता है डॉक्टर द्वारा। तो देखिए, एक गोली अगर 125 एम जी की है तो यहाँ में अडल्ट dosage के बारे में बात करने वाला हूँ, जिन लोगों की आयु 18 साल से ऊपर है, चाहे वो पुरुष हैं या फिर महिला है, उन लोगों को ये एक से दो गोली दिन में दो बार लेना है, खाना खाने के बाद लेना है, नॉर्मल पानी के साथ लेना है। तो देखिए, दो गोली आपको सुबह लेना है खाना खाने के बाद में, दो गोली रात को लेना है खाना खाने के बाद में, नॉर्मल पानी के साथ आप इसको ले सकते हैं। कहीं कहीं डॉक्टर लोग इसको शहद के साथ लेने को बोलते हैं, कहीं कहीं इसको अदरक के जूस के साथ लेने को बोलते हैं, कभी-कभी इसको तुलसी के जूस के साथ लेने को भी बोला जाता है। तो आपके डॉक्टर जिस हिसाब से आपको इसको लेने को बोल रहे हैं उस हिसाब से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। कितने दिन तक आपको ये यूज़ करना है तो देखिए वो आपकी बॉडी के कंडीशन पर डिपेंड करता है और आपके ट्रीटिंग डॉक्टर पर डिपेंड करता है कि कितने दिन आपको ये गोली देनी है। तो आइए अब हम जानते हैं कि इसको लेने के बाद क्या-क्या side-effects आपको हो सकते हैं। तो देखिए, अगर इसको आपने ज़्यादा dosage में ले लिया है, ओवर dosage में ले लिया है, तो आपको पॉइजनस इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। यदि आप इसको ज़्यादा प्रमाण में ले रहे हैं तो आपको ब्रेडिकार्डिया की समस्या हो सकती है, मतलब आपका जो हार्ट बीट है वो एकदम कम हो सकता है, लो हो सकता है हार्ट बीट। तो आइए अब हम बात करेंगे किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, contraindications इसके क्या-क्या हैं। तो देखिए, जो भी गर्भवती महिलाएं हैं, प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं, जो अपने बच्चों को स्तनपान कराती हैं, लैक्टेटिंग मदर्स हैं और छोटे बच्चों को इस दवा को नहीं देना चाहिए। अब हम बात करने वाले हैं कि मार्केट में ये दवा आपको कितने में पड़ने वाली है। तो देखिए, मार्केट में ये दवा आपको एक सौ दस रुपये में अस्सी गोलियां मिलने वाली हैं, वैद्यनाथ कंपनी का त्रिभुवन कीर्ति रस। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि ये एक क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है, तो इस दवा को बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, चाहे वो दिव्या हो, डाबर हो, वैद्यनाथ हो, झंडू हो, कोई भी मेडिसिन आप ले सकते हैं। सबके ingredients सेम होते हैं, बनाने का तरीका सेम होता है, एक्शन सेम होते हैं, लेकिन ब्रांड ब्रांड के हिसाब से रेट ज़्यादा कम हो सकता है। अब हम availablity के बारे में बात करेंगे, कहाँ से आप इसको ले सकते हैं। तो देखिए, यदि आपके पास आपके डॉक्टर द्वारा लिखा गया पर्ची है तो आप आपके नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर या फिर किसी भी आयुर्वेदिक फार्मेसी से इसको मंगा सकते हैं। तो आशा करता हूँ त्रिभुवन कीर्ति रस के बारे में जितनी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दी है, आप सभी को अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। यदि आप आगे भी इसी तरीके के मेडिकल कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यदि आप आगे भी इसी तरीके का कंटेंट चाहते हैं तो बेल आइकन का भी आइकन आप दबा सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद भी आपके मन में कोई भी डाउट है तो हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उसका उत्तर देने का प्रयत्न करूंगा। जैसा मैं हर बार बोलता हूं, कोई भी मेडिसिन डॉक्टर के कंसल्टेशन के बगैर नहीं लेनी है, मेडिसिन हमेशा डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेनी है। तो मिलेंगे आप सभी से अगले वीडियो में कुछ नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।